मेरे प्यारे जेश्वासियों नमस्कार मन की बात याने आपके साथ मिलने का एक शुब अवसर और अपने परिवार जनों के साथ जब मिलते हैं तो कितना सुखद होता है कितना संतोस दाई होता है मन की बात के द्वारा आप से मिलकर मैं यही अनुभुती करता हूँ और आज तो हमारी साजा यात्रा का एक सो आठवा एपिसोड है हमारी यहां एक सो आठ अंग का महत्म उसकी पवित्रता एक गहन अध्यान का विशह है माला में एक सो आठ मन के एक सो आठ बार जब एक सो आठ दिव्यक्षेत्रा मंदिरों में 108 सीधिया, 108 गंटिया, 108 का ये अंक असीम आस्था से जुड़ा हुआ है इसलिए मन की बात का 108 वा एपिसोड मेरे लिए और खास हो गया है इन 108 एपिसोड में हमने जन भागिदारी के कितने ही उदारर देखे हैं उनसे प्रेणा पाई है अब इस पड़ाव पर पहुंचने के बाद हमें नए सिरे से नई उर्जा के साथ और तेज गती से बढ़ने का संकल्प लेना है और ये कितना सुखत संयोग है कि कल का सुर्योदय 2024 का प्रथम सुर्योदय होगा हम वर्ष 2024 में प्रवेश कर चुके होंगे आप सभी को 2024 की बहुत बहुत शुक पामना है साथियों मन की बाद सुनने वाले कई लोगों ने मुझे पत्र लिख कर अपने यादगार पल साजा किये हैं 140 करोड भारतियों की ताकत है कि इस वर्ष हमारे देश ने कई विशेश उपलब्दिय हासिल की है इसी साल नारीश शक्ती वंदन अधिनियम पास हुआ जिसकी प्रतिक्षा बरसों से थी बहुत सारे लोगों ने पत्र लिख कर भारत के पाँचवी सबसे बड़ी अर्थववस्ता बनने पर खुशी जाहर की अनेक लोगों ने मुझे G20 समिट की सभरता याद दिलाई साथियों आज भारत का कोना कोना आत्म विश्वास से भरा हुआ है विक्सित भारत की भावना से आत्म निर्भरता की भावना से ओत प्रोत है 2024 में भी हमें इसी भावना और मोमेंटम को बनाए रखना है दिवाली पर रिकॉर्ड कारोबार ने ये साबित किया कि हर भारतिय वोकल फर लोकल के मंत्र को महत्पत दे रहा है साथियों आज भी कई लोग मुझे चंद्रियान तीम की सफलता को लेकर संदेश भेजते रहे मुझे विश्वास है कि मेरी तरह आप भी हमारे वैज्ञानी को और विशेश कर महिला वैज्ञानी को को लेकर गर्व का अनुभव करते होंगे साथियों जब नाटू नाटू को अस्कर मिला तो पुरा देश खुसी से जूम उठा दे एलिफंट विश्परर्स को सम्मान की बात जब सुनी तो कौन खुश नहीं हुआ इनके माध्यम से दुनिया ने भारत के क्रियेटिविटी को देखा और परियावरान के साथ हमारे जुडाव को सम्झा इस साल स्पॉर्ट्स में भी हमारे एथलीटों ने जबर्जस्ट प्रदर्सन किया एसियन गेम्ज में हमारे खिलाडियों ने एक सो साथ और एसियन पेरा गेम्ज में एक सो ग्यारा मिडल जीते क्रिकेट वर्ल कप में भारतिये खिलाडियों ने अपने प्रदर्सन से सप्पा दिल जीत लिया अंडर 19 T20 World Cup में हमारी महिला क्रिकेट टीम की जीत बहुत प्रेडित करने वाली हैं, कई खेलों में खिलाडियों के उपलब्दियों ने देश का नाम बढ़ाया, अब 2024 में पैरिस अलेंपिक का आयोजन होगा, जिसके लिए पूरा देश अपने खिलाडियों का होसला बढ़ रहा है, साथियों जब भी हमने मिलकर प्रयास किया, हमारे देश की विकास यात्रा पर बहुत सकारात्मक प्रभाव हुआ, हमने आजादी का अमरुत महोसव और मेरी माटी मेरा देश ऐसे सफल अभियान का अनुभव किया, इसमें करोडों लोगों की भागीदारी के हम सब साक्षी है, सत्तर हजार अमरुत सरवारों का निर्मान भी हमारी सामुही को बलब्दी है, साथियों मेरा ये विश्वात रहा है कि जो देश इनोवेशन को महत्व नहीं देता, उसका विकास रुख जाता है, भारत का इनोवेशन हब बनना, इस बात का प्रतीग है कि हम ग्लोबल इनोवेशन इंडेक्स में 81 में रैंक पर थे, आज हमारी रैंक 40 है, इस वर्ष भारत में फाइल होने वाले पेटेंट के संख्या जादा रही, जिन में करीब 60 परसंट डोमेस्टिक फंसके थे, क्यू एस एशिया उनिवर्सिटी रैंकिंग में इस बार सबसे इस बनाना शुरू करें, तो एक कभी पूरी ही नहीं होगी, ये तो सिर्फ एक जनक है, भारत का सामर्थ कितना प्रभावी है, हमें देश की इन सफलताओं से, देश के लोगों की इन उपलब्दियों से प्रिणा लेनी है, गर्व करना है, नए संकल्प लेने हैं, मैं एक बार फिर आप सब को 2024 की शुप कामनाई देता हूँ, मेरे परिवार जनों, हमने अभी भारत को लेकर हर तरब जो आशा और उच्छा है, उसकी चर्चा की, ये आशा और उमीद बहुत अच्छी है, जब भारत विक्सिद होगा, तो इसका सबसे अधिक लाब युवाओं को ही होगा, लेकिन युवाओं को इसका लाब तब और ज्यादा मिलेगा, जब वो फिट होंगे, आजकल हम देखते हैं कि लाइफस्टाइल रिलेटेड डिसिस के बारे में कितनी बाते होती हैं, ये हम सभी के लिए, खासकर युवाओं के लिए, ज़्यादा चिन्ता की बात है, इस मन की बात के लिए मैंने आप सभी से फिट इंडिया से जुड़े इन्पुट भेजने का आगर किया था, आप लोगों ने जो रिस्पॉंस दिया, उसने मुझे उत्साह से भर दिया है, नमो एप पर बड़ी संख्या में मुझे स्टार्ट अप्स ने भी अपने सुझाव भेजे हैं, उन्होंने अपने कई तरह के अनूठे प्रयासों की चर्चा की हैं, साथियों, भारत के प्रयास से दोहजार तेईस को इंटरनेशनल येर अप मिलेट्स के रूप में मनाया गया, इस से इस ख्षेत्र में काम करने वाले स्टार्ट अप्स को बहुत सारे अवसर मिले, इनमें लखनव से शुरू हुए किरोज फूर्स, प्रयागराज के ग्रैनमा मिलेट्स और न्यूट्रा सुटिकल रीच ऑर्गेनिक इंडिया जैसे कई स्टार्ट अप सामिल है, एल्पिनो हेल्फ फूर्स, अबोरियल और किरोज फूर्स से जुड़े युवा, हेल्दी फूर्स के आप्संस को लेकर नए-नए इनोवेशन भी कर रहे हैं। बैंगलूर्यू के अनबॉक्स हेल्थ से जुड़े युवाव नहीं है, ये भी बताया है कि कैसे वे लोगों को उनकी पसंदिदा डायेट चुनने में मदद कर रहे हैं। फूजिकल हेल्थ को लेकर दिल्चस्पी जिस तरह से बढ़ रही है, उसे एक शेत्र से जुड़े कोचिश और ट्रेनर्स की डिमांड भी बढ़ रही है। जोगों टेक्नोलोजी जैसे स्टार्टप्स इस मांग को पुरा करने में मदद कर रहे हैं। साथियों, आज फूजिकल हेल्थ और वैल्बिंग की चर्चा तो खूब होती है, लेकिन इस से जुड़ा एक और बड़ा पहलू है, मेंटल हेल्थ का। मुझे हैं जानकर बहुत खुशी हुई है कि मुंबई के इनफी हिल और यॉर दोस्त जैसे स्टार्टप्स, मेंटल हेल्थ और वैल्बिंग को इंप्रूब करने के लिए काम कर रहे हैं। इतना ही नहीं, आज इसके लिए आर्टिफिशल इंटलिजन्स जैसी टेक्नोलोजी का इस्तिमाल भी किया जा रहा है। साथियों मैं इहां कुछी स्टार्टप्स का नाम ले सकता हूं। को एक लिस्ट बहुत लंबी है, मैं आप सभी से आघ्रह करूँगा कि फिट इंडिया के सपने को साकार करने के दिशा में इनोवेटिव हेल्थ केर स्टार्टप्स के बारे में मुझे जरूर लिखते रहे हैं। आपके साथ फिजिकल और मेंटल हेल्थ के बारे में बात करने वाले जाने माने लोगों के अनुभव भी साजा करना चाहता हूं। यह पहला मैसेज सद्गुरु जग्जी वासुदेव जी का है। यह फिट्नेश विशेश रुप से, फिट्नेश अप दे माइन यानि मानसीख स्वास्त को लेकर अपने विचार साजा करेंगे। इस मन की बात में मन के स्वास्त्य पर बात करना हमारा सवबाग्य है। Mental illnesses and how we keep our neurological system are very directly related. How alert, static-free, and disturbance-free we keep our neurological system will decide how pleasant we feel within ourselves. What we call as peace, love, joy, blissfulness, agony, depression, ecstasy, all have a chemical and neurological basis. Pharmacology is essentially trying to fix the chemical imbalance within the body by adding chemicals from outside. Mental illnesses are being managed this way. But we must realize that taking chemicals from outside in the form of medications is necessary when one is in extreme situation. Working for an internal mental health situation or working for an equanimous chemistry within ourselves, a chemistry of peacefulness, joyfulness, blissfulness, is something that has to be brought into every individual's life, into the cultural life of a society, and the nations around the world, and the entire humanity. It's very important we understand our mental health, our sanity is a fragile privilege. We must protect it. We must nurture it. For this, there are many levels of practices in the yogic system. Completely internalized processes that people can do as simple practices with which they can bring certain equanimity to their chemistry and certain calmness to their neurological system. The technologies of inner well-being is what we call as the yogic sciences. Let's make it happen. माद्यम से कुछ कहना चाहती हूँ. माननिय परदान मंत्री श्चिरी नरिंदर मोदी जी के Fit India की पहल, मुझे अपने fitness मंतरा आप सभी के साथ शेहर करने के लिए प्रोसाहित किया है. आप सभी को मेरा पहला suggestion यही है, One cannot outrain a bad diet. इसका अर्थ यह है, अब कब खाते हो और क्या खाते हो इसके बारे में आपको बहुत साफदन रहना होगा. हाल ही में माननिय परदान मंत्री मोदी जी ने सभी को बाजरा खाने के लिए encourage किया है, जो की immunity बढ़ाता है और टिकाओ खेती करने में साहिता करता है और पचाने में भी अहसान है. Regular exercise और 7 गंटे की पूरी नींद बॉड़ी के लिए बहुत जरूरी है और fit रहने के लिए मदद करती है. इसके लिए बहुत discipline and consistency की जरूरत होगी. जब आपको इसका result मिलने लग जाएगा तो आप daily खूदी exercise करना start कर दोगे. मुझे आप सबसे बात करने और अपना fitness मंतरा शेर करने का अफसर देने के लिए माननिय परदान मंतरी जी का बहुत धन्यवाद. हर्मन पृज्जी जैसी प्रतिभासारी खिलाडी की बाते निश्चित रूप से आप सभी को प्रेडित करेगी. आईए, Grand Master Vishwanathan Anandji को सुने. हम सभी जानते हैं कि उनके खेल शत्रंज के लिए mental fitness का कितना महत्व है. नमस्ते, I am Vishwanathan Anand. You have seen me play chess and very often I am asked, what is your fitness routine? Now chess requires a lot of focus and patience. So I do the following, which keeps me fit and agile. I do yoga two times a week. I do cardio two times a week. And two times a week, I focus on flexibility, stretching, weight training. And I tend to take one day off per week. All of these are very important for chess. You need to have the stamina to last six or seven hours of intense mental effort. But you also need to be flexible to be able to sit comfortably. And the ability to regulate your breath, to calm down, is helpful when you want to focus on some problem, which is usually a just game. My fitness tip to all Man Ki Baath listeners would be to keep calm and focus on the task at hand. The best fitness tip, for me, absolutely the most important fitness tip, is to get a good night's sleep. Do not start sleeping for four and five hours a night. I think seven or eight is an absolute minimum. So we should try as hard as possible to get a good night's sleep. Because that is when, the next day, you are able to get through the day in calm fashion. You don't make impulsive decisions. You are in control of your emotions. For me, sleep is the most important fitness tip. So we'll be able to listen to you. सीडियां चड़ना, मुदगर से कसरत करना, अच्छा हेल्दी खाना खाना जैसे मेरा ये मानना है कि शुद घी अगर सही मातरब में खाया जाए तो हमें फाइदा करता है लेकिन मैं देखता हूँ कि बहुत से यंग लड़के लड़कियां इस वज़े से घी नहीं खाते कि कई वो मोटे ना हो जाए बहुत जरूरी है कि हम ये समझे कि क्या हमारी फिटनेस के लिए अच्छा है और क्या बुरा है डॉक्टर्स की सला से आप अपना लाइफस्टाइल बदलो ना कि किसी फिल्म स्टार की बॉड़ी देखकर अक्टर स्क्रीन पे जैसे दिखते हैं वैसे तो कई बार होते भी नहीं हैं कई तरह के फिल्टर और स्पेशल एफेक्स यूज होते हैं और हम उसे देखकर अपने शरीर को बदलने के लिए गलत तरीके शॉटकट का इस्तमाल करना शुरू करते हैं आजकर इतने सारे लोग स्टेरोड लेकर ये सिक्स पैक एट पैक इसके लिए चल पड़ते हैं यार ऐसे शॉटकट से बॉड़ी उपर से फूल जाती है लेकिन अंदर से खोकली रह जाती है आप लोग याद रखिएगा कि शॉटकट केन कट यूर लाइफ शॉट आपको शॉटकट नहीं लॉंग लास्टिंग फिटनेस चाहिए दोस्तों फिटनेस एक तरह की तपस्या है इंस्टिंट कॉफी या दो मिनिट का नूडल नहीं है इस नए साल में अपने आप से वादा करो नो केमिकल्स, नो शॉटकट, कसरत, योग, अच्छा खाना, वक्त पे सोना, थोड़ा मेडिटेशन और सबसे जरूरी, जैसे आप दिखते हो ना, उसे खुशी से एकसेप्ट करो आज के बाद फिल्टर वाली लाइफ नहीं, फिल्टर वाली लाइफ जीओ, टेक कियर, जै महाकाल इस सेक्टर में कई और स्टार्ट अप से, इसलिए मैंने सोचा कि एक युवा स्टार्ट अप फाउंडर से भी चर्टा की जाए, जो इस खेतर में बहतरीन काम कर रहे हैं नमस्कार, मेरा नाम रिशब मलोतरा है, और मैं बैंगलोर का रहने वाला हूँ मुझे ये जानकर बहुत खुशी हुई, कि मन की बात में फिटनेस पर चर्चा हो रही है मैं खुद फिटनेस की दुनिया से बिलॉंग करता हूँ और बैंगलोर में हमारा एक स्टार्ट अप है, जिसका नाम है तगड़ा रहो हमारा स्टार्ट अप भारत के पारंपरिक व्यायाम को आगे लाने के लिए बनाया गया है भारत के पारंपरिक व्यायाम में एक बहुती अद्भुद व्यायाम है जो है गड़ा व्यायाम और हमारा पूरा फोकस गड़ा और मुगदर व्यायाम पर ही है लोगों को जानकर आश्चर्य होता है कि आप गदा से सारी ट्रेनिंग कैसे कर लेते हैं मैं ये बताना चाहूंगा कि गदा व्यायाम हजारों साल पुराना व्यायाम है और ये हजारों सालों से भारत में चलता आ रहा है आपने इसे छोटे बड़े अखाडों में देखा होगा और हमारे स्टार्टप के माध्यम से हम इसे एक आधूनिक फॉर्म में वापस लेके आए हैं हमें पूरे देश से बहुत प्यार मिला है, बहुत अच्छा रिस्पॉंस मिला है मन की बात के माध्यम से मैं ये बताना चाहूँगा कि इसके इलावा भी भारत में बहुत से ऐसे प्राचीन व्यायाम है हेल्थ और फिटनेस से रेलेटेड विधी है जो हमें अपनानी चाहिए और दुनिया में आगे भी सिखानी चाहिए मैं फिटनेस की दुनिया से हूँ तो आपको एक पर्सनल टिप देना चाहूँगा गदा व्यायाम से आप अपना बल, अपनी ताकत, अपना पोस्चर और अपनी ब्रीधिंग को भी ठीक कर सकते हैं तो गदा व्यायाम को अपनाएं और इसे आगे बढ़ाएं साथियों, हर किसे ने अपने विचार रखे हैं, लेकिन सप्पा एक ही मंत रहें, हेल्दी रहें, फिट रहें 2024 की सुरुवात करने के लिए आपके पास अपनी फिटनेस से बड़ा संकल्प और क्या होगा मेरे परिवार जनों, कुछ दिन पहले काशी में एक एकस्परिमेंट हुआ था, जीसे मैं मन की बात के सोताओं को जरूर बताना चाहता हूँ आप जानते हैं कि काशी तमिल संगमम में हिस्ता लेने के लिए हजारों लोग तमिल नाडू से काशी पहुँचे थे वहां मैंने उन लोगों से संवात के लिए आर्टिफिशल इंटलिजेंस, ए आई टूल, भाषणी का सारवजनिक रूप से पहली बार उप्योग किया मैं मंच से हिंदी में संबोधन कर रहा था लेकिन ए आई टूल भाषणी की वज़से वहां मौझूद तमिल नाडू के लोगों को मेरा वही संबोधन उसी समय तमिल भाषण में सुनाई दे रहा था काशी तमिल संगमम में आये लोग इस प्रवोग से बहुत उत्साइद दिखें वो दिन दूर नहीं जब किसी एक भाषण में संबोधन हुआ करेगा और जनता रियल टाइम में उसी भाषण को अपनी भाषण में सुना करेगी ऐसा ही फिल्मों के साथ भी होगा जब जनता सिनेवा हॉल में AI की मदद से रियल टाइम ट्रांसलेशन सुना करेगी आप अंदाज लगा सकते हैं कि जब ये टेक्नोलोजी हमारे स्कूलों हमारे अस्पतालों हमारी अदालतों में व्यापक रूप से इस्तिमाल होने लगेगी तो कितना बड़ा परिवर्तन आएगा मैं आज की युवापीडी से आगरह करूँगा कि रियल ट्राइम ट्रांसलेशन से जुड़े AI टूल्स को और एक्स्प्लोर करें उन्हें 100% फूल प्रूप बनाएं साथियों बदलते हुए समय में हमें अपनी भाषाएं बचानी भी हैं और उनका संवर्धन भी करना है अब मैं आपको जारखन के एक आदिवासी गाउं के बारे में बताना चाहता हूँ इस गाउं ने अपने बच्चों को मात्रू भाषा में सिक्षा देने के लिए एक अनूठी पहल की है मंगलो गाउं में बच्चों को कुडुक भाषा में सिक्षा दी जा रही है इसकूल का नाम है कार्तिक उराउं आदिवासी कुडुक स्कूल इसकूल में 300 आदिवासी बच्चे पढ़ते हैं कुडुक भाषा उराओं आदिवासी समुदाई की मात्रु भाषा है कुडुक भाषा की अपनी लिपी भी है जिसे तोलंग सी की नाम से जाना जाता है ये भाषा धीरे धीरे विलुप्त होती जा रही थी जिसे बचाने के लिए इस समुदाई ने अपनी भाषा में बच्चों को सिख्षा देने का फैस्खला किया है इस स्कूल को शुरू करने वाले अर्विन उराओं कहते हैं कि आदिवासी बच्चों को अंग्रेजी भाषा में दिक्कत आती थी इसलिए उन्होंने गाउं के बच्चों को अपनी मात्रू भाषा में पढ़ाना शुरू कर दिया उनके इस प्रयास से बहतर परणाम मिलने लगे तो गाउं वाले भी उनके साथ जूर गए अपनी भाषा में पढ़ाई की वज़त से बच्चों के सिखने की गति भी तेज हो गई है हमारे देश में कई बच्चे भाषा की मुश्किनों की वज़त से पढ़ाई बीच में ही छोड़ देते थे ऐसी परेशानियों को दूर करने में नई राष्टिय शिक्षा नीती से भी मदद मिल रही है हमारा प्रयास है कि भाषा किसी भी बच्चे की शिक्षा और प्रगति में बाधा नहीं बननी चाहिए साथियों हमारी भारत भूमी को हर कालखंड में देश की बिलक्षन बेटियों ने गवरों से भर दिया है सावित्रिबाई फुले जी और रानी वेलू नाचियार जी देश की ऐसी ही दो विभूतिया है उनका व्यत्तित्व ऐसे प्रकास तंब की तरह है जो हर यूग में नारी शक्ति को आगे भढ़ाने का मार्ग दिखाता रहेगा आज से कुछी दिनों बाद तीन जनवरी को हम सभी इन दोनों की जन्मिजेंती मनाएंगे सावित्रिबाई फुले जी का नाम आते ही सबसे पहले शिक्षा और समाज सुधार के ख्षेत्र में उनका योगदान हमारे सामने आता है वे हमेशा महिलाओं और वन्चितों की शिक्षा के लिए जोरदार तरीके से आवाज उठाती रही वे अपने समय से बहुत आगे थी और उन गलत प्रथाओं की विरोध में हमेशा मुखर रही शिक्षा से समाज के ससक्ति करन पर उनका गहरा विश्वास था मात्मा भुले जी के साथ मिलकर उन्होंने बेटियों के लिए कई स्कूर्ष शुरू किये उनकी कविताएं लोगों में जाग रुकता बढ़ाने और आत्मे स्वास भरने वाली होती थी लोगों से हमेशा उनका यह आग्रह रहा कि वे जरूरत में एक दूसरे की मदद करें और प्रकृति के साथ भी समरस्ता से रहें पर कितनी दयालू थी इसे शब्दों में नहीं समेटा जा सकता जब महाराष्ट में अकाल पड़ा तो सावित्र भाईव और महात्मा फुले ने जरूरत मंदों की मदद के लिए अपने घरों के दरवाजे खूल दिये सामाजे ग्नाय का ऐसा उधारण दिरले ही देखने को मिलता है जब महापलेक का भई व्याप्त था तो उन्होंने खुद को लोगों की सेवा में जोंक दिया इस दोरान वे खुद इस विमारी की चपेड में आ गई मानवता को समर्पित उनका जीवन आज भी हम सभी को प्रेरित कर रहा है साथ क्यों विदेशी साथन के खिलाब संगर्श करने वाली देश की कई महान विभित्यों में से एक नाम रानी वेलू नाचियार का भी है अंगरिजों के खिलाब रानी वेलू नाचियार जिस बाधूर से लड़ी और जो पराक्रम दिखाया वो बहुत ही प्रेरित करने वाला है अंगरिजों ने शीवगंगा सामराज्य पर हमले के दोरान उनके पति की हत्या कर दे थी जो महां के राजा थे रानी वेलू नाचियार और उनकी बेटी किसी तरह दुस्मानों से बच निकली थी वे संगर्धन बनाने और मरूद ब्रदर्स यानि अपने कमांडरों के साथ सेना तयार करने में कई सालों तक जुटी रही उन्होंने पूरी तयारी के साथ आंगरी जों के खलाब युद्ध शुरू किया और बहुत हिम्मत और संकल प्रशक्ति के जाथ लड़ाई लड़ी रानी वेलू नाचियार का नाम उन लोगों में शामिल है जिन्होंने अपनी सेना में पहली बार आल विमेन गुरूप बनाये था में दोनों बिरांगनाओं को सद्धा सुमन अर्पित करता हूँ मेरे परिवार जनों गुजरात में डायरा की परंपरा है राद भर हजारों लोग डायरा में सामिल होकर के मनोरंजन के साथ ज्ञान को अर्जित करते हैं इस डायरा में लोकसंगीत, लोकसाहित्या और हाश की त्रिवेणी हर किसी के मन को आनंद से भर देती है इस डायरा के एक प्रसित्त कलाकार है बाई जगदिस्त्रिवेदी जी हाज से कलाकार के रूप में बाई जगदिस्त्रिवेदी जी ने तीस साथ से भी जाना समय से अपना प्रभाव जमा रखा है हाली में बाई जगदिस्त्रिवेदी जी का मुझे एक पत्र मिला और साथ में उन्होंने अपने किताब भी भेजी है किताब का नाम है Social Audit of Social Service एक किताब बड़ी अनूठी है इसमें हिसाब किताब है ये किताब एक तरह की balance sheet है पिछले छे सालों में भाई जग्दिस त्रिवेदी जी को किस-किस कारकम से कितनी आय हुई और वो कहां-कहां खर्च हुआ इसका पूरा लेखा जोखा किताब में है ये balance sheet इसलिए अनूखी है क्योंकि उन्होंने अपनी पूरी आय एक-एक रुपिया समाज के लिए school, hospital, library, दिव्यांग जनों से जूड़ी संस्तावों समाज सेवा में खर्च कर दिया जैसे किताब में एक स्थान पर लिखा है 2022 में उनको अपने कारकमों से आय हुई दो करोड पैंतिस लाग उन्यासी हजार छेसो चोहतर रुपिये और उन्होंने school, hospital, library पर खर्च किये दो करोड पैंतिस लाग उन्यासी हजार छेसो चोहतर रुपिये उन्होंने एक रुपिया भी अपने पास नहीं रखा दरसल इसके पीछे भी एक दिल्चस्प बाक्या है हुआ यूँ कि एक मार भाई जगदिश त्रिवेदी जी ने कहा कि जब 2017 में वो 50 साल के हो जाएंगे तो उसके बाद उनके कारकमों से होने वाली आई को वो गर नहीं ले जाएंगे बलकि समाज पर खर्च करेंगे 2017 के बाद से अब तक वो लगभग पौने नव करोड रुपिये अलग-अलग सामाजिक कारियों पर खर्च कर चुके हैं एक हश्यक अलाकार अपनी बातों से हर किसी को हसने के लिए मजबूर कर देता है लेकिन वो भीतर कितनी संबेदनाओं को जीता है ये बाद जगदेश त्रिवेदी जी के जीवन से पता चलता है आपको ये जानकर हैरानी होगी कि उनके पास पी-एच्डी की तीन डिग्रियां भी है वो 75 किताबे लिख चुके हैं जिन में से कई पुस्तकों को संद्मान भी मिला है उन्हें सामाजी कारियों के लिए भी कई पुरसकारों से सम्मानित किया जा चुका है मैं भाई जगदेश त्रिवेदी जी को उनके सामाजी कारियों के लिए बहुत-बहुत शुबकामनाई देता हूँ मेरे परिवार जनो अयोध्या में राम मंदिर को लेकर पूरे देश में उत्सा है उमंग है लोग अपनी भावनाओं को अलग-अलग तरह से व्यक्त कर रहे हैं आपने देखा होगा बीते कुछ देनों में स्री राम और अयोध्या को लेकर कई सारे नए गीत, नए भजन बनाए गए हैं बहुत से लोग नए कविताएं भी लिख रहे हैं इसमें बड़े बड़े अनुभवी कलाकार भी है तो नए उभरते युवा साथियों ने भी मन को मोह लेने वाले भजनों के रचना की है कुछ गीतों और भजनों को तो मैंने भी अपने सोशल मीडिया पर शेयर किया है ऐसा लगता है कि कला जगत अपनी अनूठी शैली में इस अईतिहासिक छण का सहभागी बना है मेरे मन में एक बात आ रही है कि क्या हम सभी लोग ऐसी सारी रचनाओं को एक कॉमन हैस्टेक के साथ शेयर करे मेरा आपसे अनुरोध है कि हैस्टेक स्री राम भजन के साथ आप अपनी रचनाओं को सोशल मीडिया पर शेयर करे कि संकलन भावों का भक्ति का ऐसा प्रभा बनेगा जिसमें हर कोई राम मै हो जाएगा मेरे प्यारे देशवासियो आज मन की बात में मेरे साथ बस इतना ही 2024 अब कुछी घंटे दूर है भारत की उपलब्दियां हर भारत वासी की उपलब्दी है हमें पंच प्रावनों का ध्यान रखते हुए भारत के विकास के लिए निरंतर जूटे रहना है हम कोई भी काम करे कोई भी फैसला ले हमारी सबसे पहली कसोटी यही होनी चाहिए कि इससे देश को क्या मिलेगा इससे देश का क्या लाब होगा राष्ट प्रथम नेशन फर्स्ट इससे बड़ा कोई मंत्र नहीं इसी मंत्र पर चलते हुए हम भारतिय अपने देश को विक्सित बनाएंगे आत्म निर्फर बनाएंगे आप सभी 2024 में सफलताओं की नई उचाई पर पहुँचे आप सभी स्वस्त रहें फिट रहें खुब आनंद से रहें मेरी यही प्रार्थना है 2024 में हम फिर एक बार देश के लोगों की नई उपलब्दियों पर चर्चा करेंगे बहुत बहुत धन्यवाद तो देश के प्रधार मंतरी नरिंदर मोडी की मन की बात कारकरम को आप सुन रहे थे फिट इंडिया मोटे अनाज समेथ कई विश्यों को लेकर यहाँ पर उन्होंने बातचीत की है चर्चा की है और अपने मन की बात देश की जनता के सामने रखे